हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको अंडेदानी में गांठ की समस्या के बारे में बताया गया है और अब आप ये सोच रही हैं कि क्या इसका इलाज दूरबीन से संभव होगा या आपको ऐसे पेट खोल कर या पेट पर खड़ा चीरा या आड़ा चीरा लगाकर ऑपरेशन करवाना पड़ेगा? तो मैं DrSushilaSaini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको ये बताने जा रही हूँ कि अंडाशय में अगर कोई गांठ है तो क्या उसका दूरबीन से इलाज संभव है या उसके लिए ओपन सर्जरी करवानी पड़ेगी। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अंडाशय के अंदर अगर गांठ है तो पहले उसको ये पता लगाया जाता है कि ये किस प्रकार की गांठ है। जनरली सभी प्रकार की गांठों का इलाज दूरबीन से संभव है, लेकिन कुछ एक जो हाई रिस्क गांठें होती हैं, जैसे कि कैंसर वाली कोई गांठ है, तो उसके लिए फिर हमें सोचना पड़ता है कि उसको बाहर निकालने के लिए क्या रास्ता अपनाया जाए। क्योंकि जनरली जब दूरबीन से ऑपरेशन किया जाता है तो छोटे छेद के द्वारा ऑपरेशन किया जाता है, उसमें किसी प्रकार का खड़ा चीरा या आड़ा चीरा नहीं लगता है, क्योंकि जो चीरा लगता है तो उसको ओपन सर्जरी बोलते हैं, हाथ वाला सर्जरी बोलते हैं। तो जब चीरा लगा के सर्जरी किया जाता है तो गांठ को पूरा का पूरा साबुत बाहर निकाल लिया जाता है, उसमें गांठ को नहीं काटा जाता। बट दूरबीन वाली सर्जरी में छोटे छेद होने के कारण, चीरा नहीं होने के कारण गांठ को काट कर निकाला जाता है। तो हमें ये देखना ज़रूरी होता है कि आपकी गांठ किस प्रकार की है। तो जनरली जो 90 टू 95% केसेस के अंदर जो गांठ होती है वो जनरली नॉन कैंसर वाली होती है, उनमें कैंसर नहीं होता, यानी कि सिंपल पानी की गांठ हो सकती है, खून की गांठ हो सकती है, डर्मोइड cyst हो सकती है, या फिर फाइब्रॉइड cyst हो सकती है, फाइब्रॉइड का छोटा गांठ हो सकता है। और बहुत ही रेयर स्थिति में म्यूसिनस cyst होती है, और इसके अलावा कुछ रेयर गांठें भी होती हैं जो बहुत कम कॉमन होती हैं, बट नॉन कैंसर होती हैं, बट एक आध परसेंट गांठें कैंसर वाली भी हो सकती हैं। जब सोनोग्राफी में आपको बताया जाता है कि गांठ है तो जनरली सोनोग्राफी में ही गांठ के टाइप के बारे में पता चल जाता है कि पानी की गांठ है, ब्लड की है, या डर्मोइड है, या और किसी प्रकार की गांठ है। लेकिन अगर सोनोग्राफी के अंदर हमें ये समझ में आता है कि इसमें कोई हाई रिस्क हो सकती है या कोई कैंसर की संभावना लग रही है, तो फिर सीटी स्कैन कराया जाता है। तो सीटी स्कैन पर हमें काफ़ी हद तक आइडिया लग जाता है कि गांठ का प्रकार या गांठ का टाइप कैसा है। और उसके साथ ही कुछ ट्यूमर मार्कर्स भी कराए जाते हैं जो कि ब्लड के अंदर कराए जाते हैं, जैसे कि C A one twenty five, alpha fetoprotein, beta H C G, C E A और C A one nine point nine. तो इस तरीके से पांच टेस्ट होते हैं जो कि ब्लड में कराए जाते हैं, जिससे काफ़ी हद तक ये पता चल जाता है कि गांठ में कैंसर होने की संभावनाएं कितनी ज़्यादा हैं। अगर आपके टेस्ट रिपोर्ट नॉर्मल आ रही है, सीटी स्कैन के अंदर भी ये बताया जा रहा है कि नॉर्मल है गांठ, तो आराम से दूरबीन वाला ऑपरेशन किया जाता है। दूरबीन वाला ऑपरेशन जब भी किया जाएगा तो तीन चार छेद बनाकर ऑपरेशन किया जाता है, बीच में से दूरबीन डाली जाती है और जो गांठ है केवल उसको निकाल लिया जाता है, अंडेदानी को अगर निकालने की ज़रूरत नहीं है तो नहीं निकाला जाता। हमारी कोशिश हमेशा यही रहती है कि सिर्फ गांठ को निकाला जाए, अंडेदानी को बचा लिया जाए, यानी कि ओवरीज को सेव करना हमारा एक प्राइम टारगेट होता है।
बट किसी किसी स्थिति में जैसे कि कोई चॉकलेट cyst है, बार बार बन रही है, बहुत ज़्यादा एंडोमेट्रियोसिस बन गया है या कोई हाई रिस्क टाइप की गांठ है, तो डेफिनेटली ओवरी निकालने का डिसीजन लिया जा सकता है। वो भी आराम से दूरबीन से संभव है, तो उसमें किसी प्रकार की चिंता करने की बात नहीं होती। सारी सर्जरीज दूरबीन से संभव होती है क्योंकि आजकल बहुत लेटेस्ट इंस्ट्रूमेंट्स आ गए, लेटेस्ट टेक्निक्स अवेलेबल हैं और जो एनर्जी सोर्सेज लेज़र टाइप की अवेलेबल हैं, लेज़र अवेलेबल होने से सेफ्टी से ऑपरेशन किया जा सकता है। यदि हमें ये डाउट होता है कि कैंसर हो सकता है या कैंसर वाली गांठ है और अगर उसका साइज़ छोटा है तो डेफिनेटली फिर उसको भी दूरबीन से ऑपरेशन किया जा सकता है। उसमें पूरी की पूरी गांठ को साबुत निकाला जाता है और उसको प्लास्टिक के बैग के अंदर डाला जाता है और उसको फिर बाद में बच्चेदानी के रास्ते से नीचे से डिलीवर आउट कर लिया जाता है। उसमें गांठ को किसी प्रकार से छेड़ा नहीं जाता है, क्योंकि जब भी यदि कैंसर की गांठ होती है तो हमारा प्राइम टारगेट ये होता है कि उसको छेड़ा ना जाए ताकि पूरी की पूरी गांठ बाहर आ जाए और उसका फिर बायोप्सी प्रॉपर तरीके से हो पाए। लेकिन यदि गांठ बहुत ज़्यादा बड़ी है, कैंसर पहले से डायग्नोस है, तो फिर दूरबीन वाला ऑपरेशन जनरली एडवाइस नहीं किया जाता। फिर उसमें पेट पर खड़ा चीरा लगाकर ऑपरेशन किया जाता है, जिसमें पूरी गांठ को साबुत निकाला जाता है, क्योंकि दूरबीन से अगर ऑपरेशन करते हैं तो गांठ को काट के ही निकालना पड़ता है कि इतनी बड़ी गांठ को बाहर कैसे निकाला जाए। This is the only challenge, not the challenge ये नहीं होता कि भाई उसको ऑपरेशन कैसे किया जाए। ऑपरेशन तो दूरबीन से किया जा सकता है, लेकिन उसे बाहर निकालने के लिए समस्या होती है, तो उसके लिए फिर थोड़ा चीरा बढ़ाना पड़ सकता है। कंबाइंड ऑपरेशन भी किया जाता है कि दूरबीन से सारा गांठ का ऑपरेशन कर लिया जाता है, फिर छोटा सा हल्का सा चीरा लगाकर या बढ़ाकर फिर गांठ को बाहर निकाल लिया जाता है। तो ये भी एक तरीका संभव है। और अगर बहुत ज़्यादा फैली हुई गांठ है, बहुत ज़्यादा तकलीफ है, तो डेफिनेटली फिर ओपन ऑपरेशन करना पड़ता है। यानी कि ये आपको अब क्लियर हो गया है कि गांठ के टाइप पर डिपेंड करता है कि आपका ऑपरेशन दूरबीन से संभव होगा या नहीं होगा। ऑपरेशन सारे संभव है, लेकिन गांठ को डिलीवर आउट करने के लिए यानी कि बाहर निकालने के लिए कई बार चीरा लगाना पड़ जाता है और बहुत बड़ी गांठ है तो खड़ा चीरा लगाना पड़ सकता है। दूरबीन से हर बीमारी का इलाज संभव है, पूरे पेट की जांच संभव है, 360 डिग्री रोटेट करके दूरबीन से पेट के अंदर पूरा देखा जा सकता है, बीमारी कहाँ तक फैली है, कितनी है, क्या है, सारा इलाज उससे किया जा सकता है। और जो कॉमन प्रकार की गांठें होती है वो आराम से दूरबीन से ऑपरेट की जा सकती हैं। और दूरबीन के ऑपरेशन के फ़ायदे तो आप सबको पता ही हैं, पेट पर चीरा नहीं लगता, छोटे छेद से ऑपरेशन हो जाता है, खून का नुकसान काफ़ी कम होता है, परहेज़ बिल्कुल नहीं बताया जाता और अस्पताल से बहुत जल्दी छुट्टी हो जाती है, इन्फेक्शन का खतरा काफ़ी कम रहता है, दर्द नहीं होता, तो ऑपरेशन के बाद भी एंटीबायोटिक्स और दर्द की दवाइयाँ कम खानी पड़ती हैं और बहुत अच्छे से ओवरी को बचाते हुए गांठ निकाली जा सकती है। तो ये भी ज़रूरी नहीं कि अगर आपकी ओवरी के अंदर गांठ है तो क्या उसे निकाला जाना चाहिए, तो ओवरी को बचाते हुए केवल गांठ को निकाल दिया जाना चाहिए, क्योंकि ओवरी से हार्मोन्स बनते हैं और वो बहुत ज़रूरी होता है ओवरी को बचाना। ये तीन यदि, लेकिन यदि कैंसर ही हो गया तो देन डेफिनेटली मरीज़ की जान बचाने के लिए फिर हमें ओवरीज निकालनी पड़ती है। तो वी हैव टू डिसाइड कि हमारे लिए क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कोई बड़ी बीमारी ऐसी है जिसमें ओवरीज़ को बचाना संभव नहीं है, मरीज़ को बचाना ज़्यादा ज़रूरी है, तो ओवरीज़ निकाल दी जाती हैं, और यदि बीमारी छोटी है तो डेफिनेटली ओवरीज़ को सेव किया जाता है। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।